Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित और आप इस समय देख रहे हैं NIOS DELED assignment series, जिसमें मैं असाइनमेंट्स जो हैं NIOS DLED के जो असाइनमेंट आपको कंप्लीट करने हैं और उसके उत्तर कैसे लिखने हैं, उनको कैसे सॉल्व करना है, उनके आंसर्स आप कैसे लिखेंगे, उन्हें कैसे तैयार करेंगे, ये मैं आपको बता रहा हूँ। इससे पहले के लेक्चर में मैंने जो कोर्स 501 असाइनमेंट 1 का जो पहला आंसर है, यानी कि पहले क्वेश्चन का जो आंसर है, जैसे कि आप जानते हैं कि पहले क्वेश्चन में दो चॉइस दी गई हैं, आप उनमें से कोई एक प्रश्न हल कर सकते हैं। तो इससे पहले मैंने पहले वाले जो प्रश्न था उसका आंसर आपको बताया है कि आप उसको कैसे लिख सकते हैं, जो कि था बदलते वर्तमान समाज की समाज एवं शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु एक शिक्षक होने के नाते अपने आप में आप किस प्रकार के बदलाव करना चाहते हैं, ये प्रश्न था पहला। और अब मैं इसका दूसरा ऑप्शन में जो प्रश्न दे रखा है उसको आज आंसर करने वाला हूँ। आप इस वीडियो में जान पाएंगे उसका आंसर कैसे आप लिखेंगे उसको। ये दोनों ही ऑप्शंस मैं बता रहा हूँ ताकि आप जो बेटर लगे आप उसको लिख सकते हैं। और चलिए आज का आज के इस प्रश्न का आंसर आपको मैं बता देता हूँ, उसका उत्तर आपको बताता हूँ कैसे आप करेंगे इसको। तो इसमें जो प्रश्न है वो इस प्रकार है, how do you feel the role of ancient guru has changed in present society, which quality of ancient guru you would like to adopt as a teacher and why. यानी कि आप किस प्रकार महसूस करते हैं कि जो प्राचीन गुरु की जो भूमिका है वो बदल गई हैं और आप शिक्षक होने के नाते प्राचीन गुरु की कौन-कौन सी विशेषताओं को अपनाना चाहेंगे। तो अब सबसे पहले पार्ट में हम देख लेते हैं इसमें कि आप क्या महसूस करते हैं कि प्राचीन गुरु की भूमिकाएं कैसे बदल गई हैं। तो इसके अंतर्गत हमको ये चीज़ बतानी होगी कि आज के समय में क्या-क्या बदलाव आ गए हैं, नेचुरल सी बात है। तो इसमें आप अपना आंसर इस तरह से शुरू कर सकते हैं कि आज के अध्यापक को काफ़ी परिवर्तन आ गया है। प्राचीन काल में जो गुरु की भूमिका थी उसका उसके संबंध के हिसाब से आज बदल गई हैं परिभाषाएं और भूमिकाएं। आज के अध्यापक को उन मुद्दों से जो कि नई अधिगम प्रक्रिया यानी कि सिखाने की जो नई प्रक्रिया होती है, नई प्रोसेस होती है लर्निंग की, उसको समझना होता है। नए-नए तरह के सिखाने के माहौल से जुड़ना पड़ता है, एक नया अधिगम पर्यावरण से जुड़ना होता है, एक तरह से उनसे अपना संबंध बैठाना होता है, नया माहौल होता है। और यह मालूम करना होता है कि जो अधिगम है यानी कि सिखाने के तरीकों का सरलीकरण किस तरह से किया जा सके, यानी कि जो सिखाने के तरीके हैं, जो भी सिखाया जाना है उसको किस तरह से सरल तरीके से सिखाया जा सके मुश्किल से मुश्किल चीज़ों को। तो एक तरह से ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। और जो चेंजेस आ रहे हैं, यानी कि परिवर्तन की जो दर है उसको त्वरित कैसे किया जा सकता है, यानी कि जो बदलाव है उसको, उसमें तीव्रता कैसे लाई जा सकती है, क्योंकि आज बदलता समय है, हर दिन शिक्षा हर चीज़ में परिवर्तन आ रहे हैं, तो उस हिसाब से जो परिवर्तन होना है, जो चेंज होना है, उसको तीव्रता से करने में आप जो सक्षम हो सकें। तो ये ऐसी कुछ नई चुनौतियाँ, नए तरह के रोल आज के समाज के शिक्षकों के लिए बन गए हैं और जो कि प्राचीन काल में इतना नहीं होता था। और इसमें आगे बढ़ते हुए आप इसमें ये जोड़ सकते हैं कि विकासशील समाज में जो अध्यापक की भूमिका को बता सकते हैं, जिसमें बताया गया है कि प्रौद्योगिकी की चुनौतियों के फलस्वरूप अध्यापक को की नई भूमिकाएँ सृजित हुई हैं आज, आजकल के समय में पहले के तुलना में। और जो भूमिकाएँ हैं उनको कुछ पॉइंट के माध्यम से बता सकते हैं, जैसे आज के नए विश्व में बहुत सारी ऐसी भूमिकाएँ हैं, तो इन पॉइंट्स को आप लिख सकते हैं जो आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहे होंगे। ई कल्चर का विकासक, पोषक, नेटवर्कर, परिवर्तनकर्ता, अधिगमकर्ता, सुसाधक, अधिगम संसाधन विकासक, टेक्नो शिक्षक, मूल्यांकनकर्ता, क्रियात्मक शोधकर्ता, व्यवहार विज्ञानी और पाठ्यचर्या अभिकल्प, कार्य संपादक और शैक्षणिक प्रणाली अभिकल्पक। अब ये यहाँ मैं इन पॉइंट्स को आपको डिस्क्राइब नहीं करूँगा, क्योंकि ये जो लेक्चर है, ये जो मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ, ये प्रश्न का आंसर ये आपके जो स्टडी मटेरियल है उसके टॉपिक के अंतर्गत है। टॉपिक 1.2.4 टॉपिक है इकाई एक का, कोर्स 501 का, और इसके संबंध में मैंने लेक्चर दिया हुआ है ऑलरेडी। आप ये जो मैंने आपको इसके बारे में जो गाइडेंस दिया है उसके ज़रिए आप ये प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। और इसमें इन पॉइंट्स को जैसे आपको इस आंसर्स को बढ़ाना है, ज़्यादा बड़ा लिखना है, तो इन पॉइंट्स के बारे में जानकारी दे सकते हैं। एक एक पॉइंट पर ही आप बहुत कुछ लिखा जा सकता है, तो आप जितना चाहें इसमें लिख सकते हैं, पर आप ध्यान रखें आपको जितना आवश्यकता है आप उतनी लिखें, उतना ही लिखें। और मेरा जो लेक्चर है, lecture number five N I O S D El Ed lecture number five है ये। इसी चैनल पर जो लोग रेगुलर मेरे लेक्चर्स देख रहे हैं वो जानते होंगे। तो आप लेक्चर 5 को देखें, उसमें इनकी पूरी टॉपिक को मैंने अच्छे से समझाया है, वहाँ से आपको बहुत सारे पॉइंट मिल जाएंगे, समझकर आप एक अच्छा आंसर इसमें इस का बना सकते हैं, इसमें लिख सकते हैं इस पार्ट का। और, और ये अगर आप चाहें तो मैं इसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा आपको, वैसे तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं, जो विवरण है उसकी मैं लिंक दे सकता हूँ। नहीं तो आप यूट्यूब पर अगर डायरेक्ट भी सर्च करते हैं, जो लोग नहीं जानते हैं, तो आप N I O S D El Ed lecture number five लिखें या फिर N I O S D El Ed lecture five लिखेंगे तो इस ये आ जाएगा, सबसे पहले नंबर पर ही आपको मिलेगा ये, और वहाँ से आप लिख सकते हैं उसको सुनकर। तो ये पार्ट मैंने एक आधा क्वेश्चन का आंसर अभी आपको बताया है। अब इसमें आगे के पार्ट में पूछा गया है कि मतलब किस तरह से आप प्राचीन काल की जो गुरु हैं उनकी कौन-कौन सी विशेषताओं को लेना चाहें लेना चाहेंगे। तो उस चीज़ में आप अपना आंसर लिखेंगे कि ये आपके पॉइंट में दे रखा है, ये भी आपके इसके बारे में मैं पहले समझा चुका हूँ, जो कि दे रखा है टॉपिक 1.2.3, जो मैंने बताया कि लेक्चर नंबर 4 में आपको मिल जाएगा ये, और लेक्चर 3 में मिल जाएगा, माफ़ कीजिए ये वाला। और इस पार्ट को आप लेक्चर 3 से कंप्लीट कर सकते हैं। तो यानी कि लेक्चर 4 और लेक्चर 5 इन दोनों को अगर आप सुन लेंगे तो उसमें वो सारे पॉइंट आपको मिल जाएंगे, वो डिटेल आपको मिल जाएगी जो कि आप लिखना चाहते हैं। ये देखिए, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे इस टॉपिक में क्या है। वर्तमान सांवृत्तिक व्यावसायिक अध्यापक शिक्षा के बारे में यहाँ कुछ पॉइंट दिए गए हैं। उसमें बताया गया है कि प्राचीन भारतीय शिक्षा के ऐसे बहुत सारे पक्ष हैं जिसे आधुनिक शिक्षा में अंगीकार किया जा सकता है। तो यानी कि ये वही है कि प्राचीन गुरुओं की या प्राचीन शिक्षा प्रणाली की या प्राचीन गुरुओं की जो चीज़ें हैं उनमें से कौन से ऐसे गुण हैं जो आप अपना सकते हैं। तो यहाँ काफ़ी पॉइंट दिए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। प्रभावनीय, सकारात्मक, अभिव्यक्तिशील, एक अच्छा श्रोता, विश्वसनीय, प्रीतिकर व्यवहार, इसी तरह से बहुत सारे पॉइंट इसमें नीचे तक दिए हुए हैं, प्रतिबद्ध तक। तो देख रहे हैं आप काफ़ी पॉइंट हैं। तो इन सारे पॉइंट्स को आप चाहें तो लिख सकते हैं और जितना आपको आवश्यकता हो अपने आंसर के अनुसार वो लिख सकते हैं, नहीं तो। और इसमें यही आएगा, ये इसमें बताए गए हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और मैंने आपको बता दिया है कि लेक्चर 4 और लेक्चर 5 मेरा मेरा जो दिया गया है उसमें आपको इसकी डिटेल मिल जाएगी, आप समझ के आराम से लिख सकते हैं और बहुत ही सिंपल तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर बना सकते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से। क्योंकि पहला क्वेश्चन का आंसर इतना आसानी से उपलब्ध नहीं था, इसलिए मैंने उसके बारे में काफ़ी डिटेल आपको लेक्चर के अंदर ही बताई थी। यहाँ मैंने आपको आइडिया दे दिया है कि किस जगह से, किस लेक्चर्स के माध्यम से, आपके स्टडी मटेरियल में किस टॉपिक के माध्यम से आप इसको कर सकते हैं। तो आप ये कर लें, आपका एक अच्छा आंसर ये तैयार होगा। ये पहले वाले आंसर के कंपेयर में ये आंसर मुझे लगता है कि आप ज़्यादा अच्छे से कर पाएंगे, तो इसे आप कर लें। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। इसमें कोई दिक्कत हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट करके मुझसे। तो इस विडियो लेक्चर को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। असाइनमेंट 1 का ये सेकंड एक तरह से आंसर था, Question 1 का ये दूसरा चॉइस क्वेश्चन था। तो ये हमने जाना कि किस प्रकार प्राचीन गुरुओं की कौन-कौन से उदाहरण आप ले सकते हैं, कौन-कौन से गुण ले सकते हैं और आपके अनुसार प्राचीन काल की जो गुरु हैं उनकी भूमिका किस प्रकार आज के समय में बदल गई है। तो ये प्रश्न था। तो इस विडियो लेक्चर को जितना लाइक कर सकते हैं आप लाइक करें, लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाएं ताकि उनकी हेल्प हो सके असाइनमेंट को लेकर। तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को।